स्वागत है मित्रों, इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम टैली में Ledger कैसे बनाया जाए वो सीखेंगे। तो सर्वप्रथम आप गेटवे ऑफ टैली में जाइए। गेटवे ऑफ टैली में आप अकाउंट इन्फो का ऑप्शन पाएंगे, उसके अंदर जाइए। उसके अंदर जाने के लिए एंटर दबाइए। उसके बाद Ledger के अंदर जाइए। Ledger की विंडो खुलते ही आप अलग-अलग तरह के विकल्प पाएंगे। उसके अंदर से क्रिएट विकल्प के अंदर जाइए। अब Ledger को बनाने के लिए दो ऑप्शंस है, एक सिंपल और दूसरा एडवांस। तो इन दोनों मोड में आप अपना Ledger बना सकते हैं। करंटली हम सिंपल मोड में बना रहे हैं। तो पहले तो आप Ledger का नाम दीजिए। सपोज मैं बैंक अकाउंट्स का Ledger बना रहा हूँ तो मैं मेरा दिल्ली बैंक अकाउंट का Ledger बनाऊंगा, तो मैं दिल्ली बैंक अकाउंट लिख रहा हूँ। अगर आप कोई एलियास देना चाहते हैं तो आप एलियास भी दे सकते हैं। अब under which group you want to put this ledger, मतलब किस कैटेगरी के नीचे आप इस Ledger को डालना चाहते हैं। तो हमने आप जैसे कि हमने पिछले ट्यूटोरियल में देखा, बैंक अकाउंट ग्रुप के नीचे डालना चाहते हैं तो bank account group right hand side जो विंडो है उसमें से पसंद कीजिए। Effective date for reconciliation select कीजिए, मतलब कि कौन सी डेट के बाद इसमें सभी ट्रांजैक्शन हुए हैं। तो मैं 1 अप्रैल 2030 रख रहा हूँ। सेट अल्टर चेकबुक्स, अगर आप चेकबुक्स रखते हैं तो उसकी भी जानकारी आप रख सकते हैं, तो उसके लिए आपको यस करना होगा। अगर आप कोई बैंक कॉन्फ़िगरेशन रखना चाहते हैं तो यहाँ यस रखिए। उसके बाद बैंक का मेलिंग एड्रेस भी रख सकते हैं, यहाँ आप एड्रेस दे सकते हैं, जैसे कि मैं गुजरात अहमदाबाद लिख रहा हूँ। और आप स्टेट सिलेक्ट कर सकते हैं। स्टेट्स का राइट हैंड साइड में एक लिस्ट आ जाएगा, उसमें से आपका स्टेट पसंद कीजिए। पिन कोड डालिए और यहाँ आपको आपका बैंक अकाउंट नंबर डालना होगा, तो मैं अपना बैंक अकाउंट नंबर डाल रहा हूँ। उसके बाद ब्रांच नेम, कौन सी ब्रांच में आपका अकाउंट है, तो मैं यहाँ मणिनगर में मेरी बैंक का ब्रांच है और मेरा अकाउंट वहाँ पर है, तो मैं मणिनगर लिख रहा हूँ। और इसके अंदर आपको B S R code, I F S code भी डालना होगा।
और अंत में ओपनिंग बैलेंस, आपका ओपनिंग बैलेंस जो हो यहाँ लिख डालिए, मतलब कि आपका कोई क्रेडिट बैलेंस हो या डेबिट बैलेंस हो तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। क्रेडिट, मेरा क्रेडिट बैलेंस एक लाख पचास हज़ार है तो उसको मैं चेंज कर दूंगा क्रेडिट, और अंत में यस पर क्लिक कीजिए, मतलब यस पसंद कीजिए। तो इस तरह से आप Ledger बना सकते हैं। तो हमने एक बैंक अकाउंट कैटेगरी यानी ग्रुप के नीचे एक Ledger बनाया। तो इस तरह से आप Ledger बना सकते हैं और बाद में उसको यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो ट्यूटोरियल में बस इतना ही। ज़्यादा जानकारी के लिए बने रहे। धन्यवाद।